Hello and welcome to my channel Apna Insurance Wala. Hello friends, Holi का त्यौहार हर साल की तरह इस साल फिर आ गया है और हर साल की तरह इस साल भी हम होली सेलिब्रेट करेंगे। पर फ्रेंड्स, क्या आपने सोचा है कि एक Insurance Agent की होली कैसी होनी चाहिए? क्या होली जैसे त्यौहार को कुछ अलग तरीके से सेलिब्रेट करके हम इंजॉयमेंट के साथ साथ अपने बिजनेस को कई गुना बढ़ा सकते हैं? तो फ्रेंड्स, आज हम इसी टॉपिक पर डिस्कस करेंगे कि एक बीमा अभिकर्ता कैसे होली जैसे फेस्टिवल का भरपूर फ़ायदा उठा सकता है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। और अगर आप इस चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल में आपको LIC और इंश्योरेंस से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन मिलेगी। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। फ्रेंड्स, सबसे पहले आप सभी को Apna Insurance Wala टीम की तरफ से होली की हार्दिक शुभकामनाएं। होली का फेस्टिवल एक ऐसा फेस्टिवल है जो दुश्मनों को भी दोस्त बनाने का मौका देता है, अनजाने लोगों को भी फ्रेंड्स बनाने का चांस देता है और जिनसे हमारी दोस्ती होती है उनसे मिलने का मौका देता है। फ्रेंड्स, इस फेस्टिव सीज़न में हमारे कई फ्रेंड्स या उनके बच्चे जो बड़े शहरों में काम करते हैं वापस अपने शहर में आते हैं और ये गोल्डन चांस है उनसे मिलने का, उनके साथ समय बिताने का। फ्रेंड्स, आज ही आप तय करिए और लिस्ट बना लें कि कौन-कौन से लोग, रिश्तेदार, फ्रेंड्स वापस शहर में आए हैं, उनसे फ़ोन करके मिलने का टाइम लीजिए। इससे आपके रिश्ते मजबूत होंगे और अगर आपके रिश्ते मजबूत होते हैं तो आपका बिजनेस अपने आप ही आ जाएगा। देखिए, इस होली में कोई छूट ना जाए कि सभी के साथ आपका मिलना ज़रूर हो। अगर मिल ना सके तो फ़ोन पे बात ज़रूर हो। और अगर आप होली से पहले उनसे मिलने जा रहे हैं तो आप उनके बच्चों के लिए होली से रिलेटेड कोई टॉय या कुछ और गिफ्ट भी ज़रूर लेके जाएं। जिस तरह अगर रूम को समय समय पर साफ़ ना करें तो हर जगह धूल जमा हो जाती है, उसी तरह लंबे समय तक अगर बातचीत ना हो तो मजबूत से मजबूत रिश्ते में भी उदासीनता आ जाती है। होली जैसे फेस्टिवल हमें मौका देते हैं कि हम पुराने रिश्तों में जान डाल सकें। ऐसे समय पर पूरा परिवार साथ रहता है। ऐसे समय में परिवार की सुरक्षा की ज़रूरत को, उनके स्वस्थ जीवन की ज़रूरत को आसानी से समझाया जा सकता है। ऐसे में आप दोनों प्रकार के बीमा का प्रेजेंटेशन आसानी से कर सकते हैं, चाहे वो हेल्थ इंश्योरेंस हो या लाइफ इंश्योरेंस।
कोशिश करें कि आप इस फेस्टिवल में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से मिलें। इसके लिए आप किसी कॉमन जगह पर होली मिलन समारोह भी आयोजित कर सकते हैं और अगर आपके पास बजट की कमी हो तो अपने आसपास होने वाले मिलन समारोह को भी ज्वाइन कर सकते हैं। अपने उद्देश्य पर टिके रहें और उसको पाने का पूरा प्रयास करें। अगर आप किसी सोसाइटी में रहते हैं तो शाम में आप इस तरह के फंक्शन आयोजित कर सकते हैं और साथ साथ में अपने प्लान का प्रेजेंटेशन भी दे सकते हैं। फ्रेंड्स, इंश्योरेंस की बात करते समय आप बिल्कुल भी संकोच मत करिए, क्योंकि उनको जीवन बीमा या स्वास्थ्य बीमा के बारे में बताकर आप उनकी भलाई के बारे में सोच रहे हैं। लोग तो तरह तरह के नशे की चीज़ें ऑफ़र करके संकोच भी नहीं करते, लेकिन आप तो यहाँ एक बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। और सोचिए, अगर आज आप उन्हें इन सब के बारे में नहीं बताएंगे और कल उन्हें किसी बड़ी बीमारी के बारे में पता चला तो उनके परिवार कैसा सर्वाइव करेगा। उनके परिवार की आर्थिक सुरक्षा के बारे में उनको बताना आपकी जिम्मेदारी बनती है। कई बार जब लोगों को नई जॉब मिलती है या वो कोई नया बिजनेस शुरू करते हैं तो वो सेविंग पर बिल्कुल ध्यान नहीं देते हैं और बाद में उन्हें बचत की याद आती है जब खर्चे बढ़ने लगते हैं। तो आप आज से ही ऐसे लोगों पर, ऐसे यंगस्टर्स को बचत करने के लिए प्रेरित करिए। तो फ्रेंड्स, याद रखिए, इस होली के मौके को गंवाना नहीं है। नए नए रिश्ते बनाइए, जान पहचान बनाइए, पुराने रिश्तों में नया जोश लाइए और याद रखिए, इस समय बनाया गया व्यवहार आपको पूरे साल बीमा देगा। तो हंसी खुशी होली मनाइए और सुरक्षित रहिए और एक बार फिर आप सभी को होली की हार्दिक शुभकामनाएं।
Thank you for watching. Please like, subscribe, share and press the bell icon.